हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Magnet Brains Hindi Medium पर। मेरा नाम है अंकुर रवेले और आप मेरे साथ पढ़ रहे हैं कक्षा दसवीं का राजनीति विज्ञान। कक्षा दसवीं के राजनीति विज्ञान के अंतर्गत हमारा चैप्टर चल रहा है चैप्टर नंबर सिक्स, जिसको आप राजनीतिक दल के नाम से जानते हैं, political parties. इसकी सारी चीजें हमने कवर कर ली हैं। अब हम बात करने वाले हैं इसके MCQ के बारे में, मतलब कि बहुविकल्पी प्रश्नों को हम देखने वाले हैं कि हमारे बहुविकल्पी प्रश्न क्या होने वाले हैं। तो आगे चलते हैं, देखते हैं सबसे पहला प्रश्न क्या है हमारे सामने। तो पहला प्रश्न है कि एक दल को छोड़कर दूसरे दल में चले जाने को क्या कहते हैं? दल छोड़ना कहलाता है, दल बदल कहलाता है, स्था-, स्थापन्न कहलाता है, या उपरोक्त सभी आप उसको कह सकते हैं। तो इसका सही जवाब होगा, इसको कहा जाता है दल बदल। दल बदल क्या है कि जब आप एक दल में थे और छोड़कर कोई दूसरे दल में चले गए तो ये दल बदल कहलाएगा कि आप एक्स दल से वाई दल में चले गए। दल बदल के लिए कानून भी बना दिया गया है। कौन सा कानून? दल बदल विरोधी कानून। क्या है? दल बदल विरोधी कानून। ठीक है, ये दल बदल विरोधी कानून क्या करता है कि जो लोग दल बदल रहे हैं चुनाव जीतने के बाद, तो उनको रोकने का काम करेगा। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दो, राजनीतिक दलों की सत्ता और लोकतांत्रिक राजनीति में किसकी तरफ से मोलतोल करने वाले माध्यम की चर्चा की है? नागरिक समूहों, सामाजिक समूहों, राजनीतिक समूहों या चुनावी राजनीति। तो सही जवाब क्या है? सामाजिक समूह। राजनीतिक दलों की सत्ता और लोकतांत्रिक राजनीति में किसकी तरफ से, तो सामाजिक समूहों की तरफ से मोलतोल करने वाले माध्यमों की चर्चा की है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तीन, ग्रामीण और कम पढ़े लिखे लोगों को किस बात का ज्ञान नहीं होता? संविधान के स्वरूप का, सरकार के स्वरूप का, राजनीति के स्वरूप का या लोकतंत्र के स्वरूप का। तो उनको पता नहीं होता संविधान के स्वरूप का, क्योंकि वो क्या है कि कम पढ़े लिखे हैं, तो कम पढ़े लिखे हैं तो इसको पढ़ नहीं पाए, इसको पढ़ नहीं पाए तो इसको जान नहीं पाए, जान नहीं पाए तो पता नहीं चला कि संविधान जो है इसमें क्या क्या है। उनको नहीं पता कि इसमें तीन सौ पंचानवे आर्टिकल है, उनको नहीं पता कि इसमें आठ अनुसूचियां थी, उनको नहीं पता कि इनको बाईस भागों में बांटा गया था, उनको ये नहीं पता कि बढ़कर चार सौ पचास से ज्यादा हो गए हैं आर्टिकल्स, उनको ये नहीं पता कि अनुसूचियां बढ़कर आठ से बारह हो गई हैं वर्तमान में, और ये भाग भी बढ़कर पच्चीस के लगभग आपको देखने को मिलते हैं। हालांकि आज भी आखिरी जो आखिरी अनुच्छेद है वो आज भी कौन सा है? तीन सौ पंचानवे है। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? जो कम पढ़े लिखे लोग हैं, ग्रामीण क्षेत्र के लोग हैं, उनके लिए संविधान के का जो स्वरूप है उसका उनको ज्ञान नहीं हो पाता। अगला है प्रश्न नंबर चार, कितने साल पहले दुनिया के कुछ देशों में या गिनती के आ, कुछ देशों में या सिर्फ गिनती के राजनीतिक दल थे? नब्बे साल पहले, दो सौ साल पहले, पांच सौ साल पहले, सौ साल पहले, अस्सी साल पहले। तो लगभग हम सौ साल पहले की बात करें, अगर हम चैप्टर में देखते हैं अपने, तो सौ साल पहले का जिक्र आता है। जो चुनाव लड़ने वाले और सरकार में राजनीतिक सत्ता हासिल करने के उद्देश्य से काम करता है उसको क्या कहते हैं? संगठन, राजनीतिक दल, लोकतांत्रिक दल या सरकार।
संगठन किसी भी चीज का हो सकता है, संगठन आप कह सकते हैं कोई भी चीज, मजदूर संगठन हो सकता, हो सकता है, छात्र संगठन हो सकता है, ये सत्ता हासिल करने का काम नहीं करते। सरकार तो सत्ता ही है, सरकार ही तो सत्ता है, सरकार जब आप बना लेंगे तो सत्ता में आ जाएंगे। लोकतांत्रिक दल का मतलब यह है कि कोई भी कोई भी दल हो जो सत्ता के लिए कोशिश कर रहा हो या ना कर रहा हो, सुधार की बात कर रहा हो, उसमें चयन प्रक्रिया या नेताओं का जो सिलेक्ट होना, बड़े बड़े पदों पर आना, वो लोकतांत्रिक तरीके से हो। तो इसका सही जवाब क्या होगा? तो इसका सही जवाब होगा लोकतांत्रिक दल। लोकतांत्रिक दल राजनीतिक सत्ता हासिल करने के उद्देश्य से काम करते हैं और सरकार बनाते हैं। अगला, पार्टियां अपने खालिस्तान और खालिस्तान को आगे रखते हैं और मतदाता उनका चुनाव करते हैं। नीतियों और कार्यक्रम को आगे रखते हैं, नियम और विनियम को आगे रखते हैं, विचार और राय को आगे रखते हैं या उपरोक्त सभी को आगे रखते हैं। तो किसको आगे रखते हैं? नीतियों और कार्यक्रम को पार्टियों के द्वारा आगे रखा जाता है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सात, राजनीतिक दलों का उत्थान किससे संबंधित है? प्रतिनिधित्व लोकतंत्रों के उत्थान से, बड़े होते समाजों से, सरकार समर्थन से तथा रोकने की मशीनरी से या उपरोक्त सभी से। राजनीतिक दलों का उत्थान किससे संबंधित है? तो लगभग सभी से आपको संबंधित देखने को मिलेगा। लोकतांत्रिक देशों में राजनीतिक दल क्या हो गए हैं? लोकप्रिय हो गए हैं, व्यापक हो गए हैं, व्यवस्थित हो गए हैं या सर्वव्यापी हो गए हैं? क्या हो गए हैं ये आपको बताना पड़ेगा, क्या हो गए हैं लोकतांत्रिक दल? तो सर्वव्यापी हो गए हैं। लोकतांत्रिक देशों में आपको राजनीतिक दल बहुत भर भर के मिलते हैं। पार्टियां देश के किस निर्माण में निर्णायक की है ना, किसके निर्माण में, किसके निर्माण में निर्णायक की भूमिका निभाती है? शासन, दल, कानून और नीति। तो पार्टियां क्या करती हैं? कानून के निर्माण में निर्णायक की भूमिका निभाती हैं। भारत में चुनाव लड़ने के लिए उम्मीदवारों का चयन कौन करता है? राजनीतिक दल के सदस्य और समर्थक, शीर्ष पार्टी नेतृत्व, मौजूदा सरकार या इनमें से कोई नहीं। तो भारत में उम्मीदवारों के का चयन जो है वो कौन करता है? राजनीतिक दल और शीर्ष कौन करता है? शीर्ष पार्टी नेतृत्व करता है। हमारे यहां पर चुनाव नहीं होता है ना, राजनीतिक दल के जो प्रमुख होते हैं उनके द्वारा ही चुनाव किया जाता है। सरकार किसकी राय के अनुरूप अपनी नीतियां तय करती है ना, सरकार जो है वो किसकी राय की, मतलब किसके हिसाब से चलेगी? तो सरकार किसकी, सरकार किसकी? दल की। किस दल की? राजनीतिक दल की। दल का नाम एक्स वाई जेड। तो वो नीतियां किसकी, मतलब किसके हिसाब से, सरकार किसकी, राजनीतिक दल की, तो नीतियां किसके हिसाब से तय करेगी? राजनीतिक दल के हिसाब से। तो आपको बताना है क्या है कि शासन दल से, शासक दल से, नेताओं से, जनता से, किसके हिसाब से? तो कैसे? नेताओं से। नेता किसके? राजनीतिक दल के। तो किस हिसाब से आ जाएगा? इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? नेताओं के माध्यम से। अगला प्रश्न नंबर बारह, कानूनों पर कैसी बहस होती है? औपचारिक, अनौपचारिक, उचित, अनुचित, किस प्रकार की बहस आपको कानूनों पर देखने को मिलती है? औपचारिक बहस देख पाते हैं, अनौपचारिक देख पाते हैं, उचित देख पाते हैं, अनुचित देख पाते हैं। तो कानूनों पर कैसी बहस होती है? कानूनों पर औपचारिक बहस होती है। कैसे? अगर कोई, सबसे पहले क्या आता है? विधेयक आता है, जिसको आप क्या कहते हैं, बिल कहते हैं। पहले प्रस्ताव होता है, प्रस्ताव बाद में क्या बनता है आपका, विधेयक बनता है। अब इस विधेयक को संसद में रखा जाएगा लोकसभा राज्यसभा के लिए, दो सदन है, लोकसभा और राज्यसभा। यहां पर दोनों जगह क्या होती है, उस पर चर्चा होती है। चर्चा का मतलब क्या है, उस पर बहस होती है, सही गलत पर बातचीत होगी और उसके बाद क्या होता है, जब बातचीत हो जाएगी फिर क्या होगा, मतदान होगा। मतदान में पारित हो गया, राष्ट्रपति ने हस्ताक्षर कर दिए तो क्या बन जाएगा, कानून बन जाता है, इसको कानून का रूप मिल जाता है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तेरह, दलों के क्या काम है ये बताना है। चार ऑप्शन है, भेदभाव तथा फूट डालते हैं, लोगों को बांटने का काम करते हैं, पक्षपाती होते हैं या उपरोक्त सभी। तो राजनीतिक दल लगभग सब कुछ करते हैं, बांटते भी हैं, फूट भी डालते हैं, पक्षपाती भी होते हैं। प्रश्न नंबर चौदह, इनमें से किस देश में एक दलीय व्यवस्था है? चीन में, उत्तर कोरिया में, क्यूबा में या उपरोक्त सभी। कहां पर आपको एक दलीय व्यवस्था देखने को मिलेगी? तो लगभग सभी देश ऐसे हैं जहां पर एक दलीय मतलब एक ही पार्टी आपको देखने को मिलेगी। अब भारत जैसी कई सारी पार्टियां देखने को नहीं मिलेंगी। जिन पार्टियों को चुनाव चिन्ह या अन्य सुविधाओं का विशेष अधिकार दिया जाता है उनको क्या कहते हैं? चुनाव आयोग द्वारा पहचान पत्र, चुनाव आयोग द्वारा मान्यता प्राप्त, चुनाव आयोग द्वारा संरक्षण, चुनाव आयोग द्वारा संलग्न। तो उनको कहा जाता है चुनाव आयोग द्वारा मान्यता प्राप्त दल। ये दल आपको खास तौर से दो प्रकार के मिलेंगे, राष्ट्रीय स्तर के मिलेंगे और राज्य स्तर के मिलेंगे, है ना। अब राष्ट्रीय स्तर के दल और राज्य स्तर के दल, इनकी संख्या आपने देखी थी कि लगभग सात थी, सातों का हमने जिक्र किया था, ये कई हो सकते हैं। आपको पता है कि इनको 6% वोट मिल जाए और चार लोकसभा की सीट जीत जाए तो बन सकते हैं। इनको विधानसभा के चुनाव में 6% वोट मिल जाए और दो विधानसभा की सीटें जीत जाए तो राज्य स्तरीय, है ना, राज्य दल का चुनाव, राज्य दल की मान्यता इनको मिल सकती है। कई दलों वाले देश की व्यवस्था को क्या कहते हैं? दो दल व्यवस्था कहते हैं, बहुदलीय व्यवस्था कहते हैं, एक दलीय कहते हैं या कोई नहीं कहते हैं, तो इसको कहते हैं बहुदलीय व्यवस्था। और इसका बहुत अच्छा उदाहरण क्या देख सकते हैं आप, भारत जो है वो इसका बहुत अच्छा उदाहरण आपको देखने को मिलेगा। इंडिया is the मतलब एकदम अप्रोप्रिएट या एकदम सब, सटीक एग्जाम्पल आप देख सकते हैं बहुदलीय का। कानूनों को कौन पास करवाता है? विधान पालिका करवाती है, विधायिका करवाती है, विधाय न्यायपालिका करवाती है, विधानसभा। तो कौन करवाती है? विधायिका। विधायिका को कहते हैं हम लेजिस्लेचर। क्या कहते हैं? लेजिस्लेचर कहा जाता है। लेजिस्लेचर दोनों जगह होता है, केंद्र में भी आपको देखने को मिलता है और राज्य में भी देखने को मिलता है। केंद्र के लेजिस्लेचर को आप संसद के रूप में जानते हैं, राज्य के लेजिस्लेचर को आप राज्य लेजिस्लेचर कहते हैं, राज्य विधानमंडल कहते हैं, जिसमें विधानसभा वगैरह आपको देखने को मिलती है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 18, सीपीआईएम के बारे में कौन सा कथन गलत है? समाजवाद धर्मनिरपेक्ष और लोकतंत्र का समर्थन करता है, साम्राज्यवाद और सांप्रदायिकता का विरोध करता है, भारत में सामाजिक आर्थिक न्याय सुरक्षित करना चाहता है, या उपरोक्त में से कोई नहीं। कौन सा कथन गलत है? तो इसमें से कोई कथन आपको गलत देखने को नहीं मिलेगा, ये सारे कथन जो है वो सही है।
अमेरिका कुछ देशों में उम्मीदवार, अमेरिका जैसे कुछ देशों में उम्मीदवार का चुनाव कैसे कौन करता है? दल के सदस्य और समर्थक, जनता के समूह, नेताओं के समूह या दलों के समूह। तो कौन करते हैं? दल के सदस्य और समर्थकों के द्वारा अपने प्रतिनिधि या उम्मीदवार का चुनाव किया जाता है। नीतियों और बड़े फैसलों के मामले में निर्णय कौन लेता है? राजनेता, राजनीतिक दल, पार्टी या शासक दल? कौन लेता है इनके मामले में आ, बड़े फैसले कौन लेता है? तो बड़े फैसले राजनेताओं के द्वारा लिए जाते हैं। प्रश्न नंबर 21, इनमें से किस देश में एक दलीय शासन व्यवस्था है? भारत, चीन, अमेरिका और ब्रिटेन। तो कहां पर मिलेगी? चीन में। चीन की जो कम्युनिस्ट पार्टी है सिर्फ उसका ही शासन है। दल बना सकते हैं लेकिन सत्ता का अधिकार केवल चीन का है, तो इसलिए दल भी आपको ज्यादा देखने को नहीं मिलेंगे, एक दलीय व्यवस्था है वहां पर। पार्टियां क्या चुनती हैं? लोगों को, नेता को, राजा को, सदस्यों को, किसको चुनती हैं? तो पार्टियां नेता को चुनती हैं, जो भी लीडर होता है उसको आगे प्रमोट करती हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को किस श्रेणी में रखा जा सकता है? मध्यम मार्गी पार्टी, दक्षिणपंथी पार्टी, वामपंथी पार्टी या इनमें से कोई नहीं। तो क्या कहलाएगी इसको? मध्यम मार्गी पार्टी कहा जाएगा। लिबरल पार्टी टाइप की है, इसकी कोई बहुत ऐसी तगड़ी कट्टरता वाली पार्टी आपको देखने को नहीं मिलेगी। सामाजिक और राजनीतिक विभाजन के लिए कौन दोषी माने गए हैं? किनको दोषी कहा गया है? राजनीतिक आ, किसको दोषी कहा गया है? जीवन, दल, सरकार या व्यवस्था। कौन दोषी है राजनीतिक और सामाजिक विभाजन के लिए? तो आमतौर पर कौन दोषी होता है? दल। राजनीतिक दल समाज का विभाजन करवाते हैं। मंत्री क्या करते हैं? पार्टी के सिद्धांतों और कार्यक्रमों के अनुसार फैसला करते हैं, नेताओं को प्रशिक्षित करते हैं, सिद्धांतों को लागू करते हैं या भाषण देते हैं। तो क्या करते हैं? तो पार्टी के सिद्धांतों और कार्यक्रमों के अनुसार इनके द्वारा क्या किया जाता है? फैसले किए जाते हैं। क्लियर? अगला प्रश्न है कि 2006 में कितने मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय दल थे? मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय दल, अब ये मान्यता कहां से आएगी आपके पास? तो मान्यता आपके पास आएगी इलेक्शन कमीशन से। किससे? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से। मतलब चुनाव आयोग से मान्यताएं आपको मिलेंगी, चुनाव आयोग या जिनको निर्वाचन आयोग कहते हैं। और ये खास तौर से आपको दो प्रकार के दलों को ये मान्यताएं देते हैं। किस किस को? राष्ट्रीय स्तर का दल और राज्य स्तर का दल, इन दोनों को ये मान्यताएं देते हैं। तो 2006 में राष्ट्रीय स्तर के मान्यता प्राप्त दल कितने थे, उनकी संख्या बतानी है, तो कितने थे? सात हुआ करते थे। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 27, दल अलग अलग नीतियों और कार्यक्रमों को किसके सामने रखते हैं? नेताओं के सामने रखते हैं, जनता के सामने रखते हैं, नागरिकों के सामने रखते हैं, मतदाताओं के सामने रखते हैं। तो किसके सामने रखते हैं? मतदाताओं के सामने रखते हैं। अब आप कहेंगे कि सर ये तो बहुत खतरनाक बात हो गई, नागरिकों में से ही मतदाता बनते हैं, जनता में से ही मतदाता बनते हैं, और ये जो नेता है वो भी इनमें से ही बनते हैं। तो बोले यार आप सब सही क्यों नहीं? क्योंकि आ, जो नेता है वो बहुत कम संख्या में, जनता जो है पूरी जनता मतदाता नहीं है, कुछ वोट दे सकती है कुछ नहीं दे सकती है।
नागरिकों में भी वही है कि जो नागरिक है उनमें से भी नागरिक और जनता, आप ये कह सकते हैं कि भारत के नागरिक या भारत की जनता, इनमें से सभी मतदाता नहीं है। जो 18 साल के हो गए हैं वो मतदाता है। तो उनके सामने हमें अपनी बात रखनी पड़ेगी, उनके सामने हमें अपनी नीतियां और कार्यक्रम रखनी पड़ेंगी जो हमको मत देंगे, जो हमको चुनेंगे। तो उन्हें अपने तरफ आकर्षित करने के लिए उनके सामने रखते हैं ताकि वो हमें चुने और हमारी पार्टी की सरकार आ जाए। क्लियर? अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 28, मंत्री सरकार को किसकी इच्छा से चलाते हैं? मंत्री जो है वो सरकार को किसकी इच्छा से चलाते हैं? पार्टी की, लोगों की, जनता की या नागरिकों की? तो पार्टी की इच्छा से चलाते हैं। जिस विचारधारा से जुड़कर उनकी पार्टी सत्ता में आई है उसी विचारधारा के आधार पर ये क्या करते हैं, सरकार चलाते हैं। इनमें से कौन सा विकल्प लोकतांत्रिक राज्य के लिए अच्छा नहीं है? एक दलीय शासन व्यवस्था, दो दलीय शासन व्यवस्था, बहुदलीय शासन व्यवस्था, उपरोक्त में से कोई नहीं। कौन सा जो है वो लोकतांत्रिक राज्य के लिए अच्छा नहीं है वो आपको बताना है। तो सही जवाब कौन सा है? एक दलीय शासन व्यवस्था जो है वो लोकतंत्र के लिए अच्छा नहीं है। विकल्प होने चाहिए, अगर विकल्प होंगे, है ना, विकल्प होंगे तो लोकतंत्र के लिए उतना अच्छा, जितने ज्यादा विकल्प होंगे उतनी अच्छाई बढ़ती जाएगी। विरोधी पक्ष क्या करता है, है ना, सरकार की गलत नीतियों और असफलताओं की आलोचना करता है, अपनी अलग राय बनाना, का और खा दोनों, या पार्टी बनाना। तो विरोधी दल सरकार की गलत नीतियों और असफलताओं की आलोचना करेगा और अपनी अलग राय बनाएगा, मतलब ऊपर के दोनों सही हैं, का और खा जो है वो दोनों सही है। प्रश्न नंबर इकतीस, भाजपा की स्थापना कब हुई है? 1960 में हुई है, 1970 में हुई है, 1980 में हुई है या 1990 में हुई है? तो कब हुई है? 1980 में होती है। और किससे? जनसंघ से। भाजपा किससे निकलकर बनती है? जनसंघ नाम की एक संस्था थी, उससे निकलकर भाजपा बनती है। और कब बनती है? 1980 में भाजपा की स्थापना होती है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 32, इनमें से कौन सी चुनौती राजनीतिक दल झेल रहा है? चार ऑप्शन है, आंतरिक लोकतंत्र की कमी, वंशवाद का बढ़ना या वंशवाद का बढ़ाना, है ना, धन या अपराध का बढ़ता महत्व या उपरोक्त सभी। तो सभी चीजें राजनीतिक दल के अंदर आपको देखने को मिलेगा चुनौती के रूप में है। राजनीतिक दल का प्रमुख हिस्सा क्या है? नेता, सक्रिय सदस्य या अनुयायी। तो राजनीतिक किसी भी दल के तीन प्रमुख हिस्से होते हैं, नेता होता है, सक्रिय सदस्य होते हैं और उसके समर्थक जिनको आप अनुयायी कहते हैं, मतलब उपरोक्त सभी इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 34, विपक्षी दल किसके खिलाफ जनता को गोलबंद करते हैं? गोलबंद मतलब आकर्षित करते हैं या लामबंद करके उससे अगेंस्ट में अपने तरफ ले आते हैं। सरकार, नेता, राजनेता या मंत्री। तो किसके खिलाफ करते हैं? सरकार के खिलाफ, जो पार्टी में सत्ता में बैठी हुई है उस सरकार के खिलाफ जनता को गोलबंद करते हैं। इनमें से कौन सा किसी भी देश की दलीय व्यवस्था के बारे में सही है? दलीय व्यवस्था संविधान द्वारा तय किया जाता है, दलीय व्यवस्था संविधान द्वारा तय किया जाता है। कोई भी देश अपनी दलीय व्यवस्था नहीं चुन सकता, लोग अपनी दलीय व्यवस्था चुनते हैं, महत्वपूर्ण नेता अपनी दलीय व्यवस्था चुनते हैं। तो सही बात जो है, कोई देश दलीय व्यवस्था को चुन नहीं सकता, यह अध्याय में हमने पढ़ा हुआ था।
समाज के सामूहिक सामूहिक हितों को ध्यान में रखकर राजनीतिक समूह क्या तैयार करते हैं? चार ऑप्शन है, दल, नीतियां, कार्यक्रम या खा और गा दोनों। तो नीतियां और कार्यक्रम दोनों तय करते हैं सामूहिक हितों को ध्यान में रखकर। दल कहां पर महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं? चुनाव में, लोक कल्याण में, जनमत निर्माण में या राजनीतिक दल में? तो जनमत निर्माण में जो राजनीतिक दल होते हैं वो बहुत बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी को किस राज्य में बड़ा समर्थन प्राप्त है? राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी को शॉर्ट फॉर्म में एनसीपी भी कहते हैं, है ना। और एनसीपी के प्रमुख नेता शरद पवार जी हैं, आपको पता होगा। महाराष्ट्र, मेघालय, मणिपुर, असम, इन चारों में से किस राज्य में? तो महाराष्ट्र में इसको ज्यादा समर्थन प्राप्त है। इसकी कई बार इसके समर्थन से सरकारें भी वहां पर बनी है। अभी भी आप देख पा रहे होंगे सरकार है। दल लोगों तक क्या पहुंचाते हैं? सरकारी मशीनरी, सरकार द्वारा चलाए जाने वाले कल्याण कार्यक्रम, लोगों की समस्याओं का समाधान, खा और गा दोनों। तो खास तौर से क्या पहुंचाते हैं? सरकार द्वारा चलाए जाने वाले कल्याण कार्यक्रम को दल, मतलब कि उनके जो कार्यकर्ता हैं वो लोगों तक पहुंचाते हैं। भाजपा ने उन्नीस सौ अंठानवे में गठबंधन के नेता के रूप में सरकार बनाई है ना, गठबंधन का नेता तैयार कर लिया भाजपा का और उस गठ नेता सरकार बना ली, इस गठबंधन का नाम बताना है। राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए, संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन यूपीए, राष्ट्रीय प्रगतिशील गठबंधन एनपीए, यूनाइटेड डेमोक्रेटिक अलायंस है ना, यूनाइटेड डेमोक्रेटिक अलायंस यूडीए। क्या सही है? तो इसमें से जो एनडीए है वो सरकार के द्वारा, मतलब भाजपा के द्वारा बनाया गया, जिसको आप राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन राजग भी कहते हैं या फिर एनडीए कहा जाता है। प्रश्न नंबर इकतालीस, एक साधारण नागरिक के लिए किसी सरकारी अधिकारी की तुलना में क्या करना आसान होता है? चार ऑप्शन है। किसी राजनीतिक कार्यकर्ता से जान पहचान बनाना, उससे संपर्क साधना, उससे बात करना या उपरोक्त सभी। क्या आसान होता है? तो आप देखें कि सरकारी कर्मचारी की तुलना में क्या आसान होता है? किसी राजनीतिक कार्यकर्ता से जान पहचान बनाना। सरकारी कर अधिकारी से अगर उसे संपर्क साधना है, बात करनी है तो परेशानी हो सकती है, कार्यकर्ता से आसानी से बात कर सकता है। प्रश्न नंबर बयालीस, बहुजन समाज पार्टी की स्थापना कब और किसने की थी? उन्नीस सौ बयासी मायावती के द्वारा, उन्नीस सौ चौरासी कांशीराम जी के द्वारा, उन्नीस सौ पचासी मुलायम सिंह यादव के द्वारा और उन्नीस सौ छियासी भजन लाल द्वारा। तो ये किसके द्वारा स्थापित की गई थी? कांशीराम जी के द्वारा स्थापित की गई। मायावती जो है वो बीएसपी या बहुजन समाज पार्टी के अंतर्गत मुख्यमंत्री बनी थी। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तैंतालीस, यदि कोई दल लोगों की मांगों और जरूरतों पर ध्यान नहीं देता तो क्या होगा? अगले चुनाव में लोग उन्हें धूल चढ़ा सकते हैं, लोग उनका बहिष्कार करेंगे, लोग उन्हें वोट नहीं देंगे या उपरोक्त सभी। अगर जरूरतों पर ध्यान नहीं देंगे तो क्या होगा? तो आपको देखने को मिलेगा धूल चटा सकते हैं, मतलब चुनाव में हार हो सकती है, लोग बहिष्कार कर सकते हैं, लोग उनको वोट भी नहीं देंगे।
अगला प्रश्न है कि इन नेताओं में से किसके विचारों और शिक्षण से बसपा प्रेरणा लेती है? साहू जी महाराज, महात्मा फुले और पेरियार रामास्वामी, बाबा साहब अंबेडकर या उपरोक्त सभी। तो इन सभी जो महापुरुष हैं इनके विचारों से बसपा है, जो बहुजन समाज पार्टी है, वो इनसे प्रेरणा लेती है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 45, अगर दल ना हो तो उम्मीदवार कैसे होंगे? स्वतंत्र और निर्दलीय, अपने कामों में लीन, जनता का शोषण करेंगे, भलाई के कार्य करेंगे। तो स्वतंत्र होंगे और निर्दलीय होंगे। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? करेक्ट। सामूहिक हित कैसा विचार है? विवादास्पद, उचित, अनुचित और उपयोगी कैसा है? तो सामूहिक हित आपको देखने को मिलेगा कि एक उचित आ, मतलब एक कैसा है, उपयोगी विचार है, मतलब इसके द्वारा उपयोगी कह सकते हैं, उचित भी कह सकते हैं, दोनों सही होंगे, लेकिन क्या है, उपयोगी है, इसके माध्यम से जनता का भला हम करते हैं। प्रश्न नंबर 47, निम्नलिखित में से कौन एक राजनीतिक पार्टी का घटक नहीं है? नेता, अनुयायी, सक्रिय सदस्य और महिलाएं। राजनीतिक पार्टी के सदस्य नहीं है। अगर खास तौर पर बात करें तो कोई वर्ग विशेष नहीं है, महिला पुरुष की बात नहीं करी, नेता होते हैं, अनुयायी होते हैं, सक्रिय सदस्य होते हैं। नेता में महिला पुरुष हो सकते हैं, अनुयायी में महिला पुरुष हो सकते हैं, सक्रिय सदस्य में महिला पुरुष हो सकते हैं, लेकिन स्पेशली महिला कहीं बात नहीं करी। प्रश्न नंबर 48, राजनीतिक दलों की क्या भूमिका होती है? लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था को बनाना, संविधान रचना, सरकार का गठन या संचालन करना या उपरोक्त सभी। तो ये सारी बातें राजनीतिक दलों की भूमिकाओं के अंतर्गत आती हैं। प्रश्न नंबर उनचास, पंचायती चुनाव के अवसर पर पूरा गांव किस में बट जाता है? भागों में, दलों में, खेमों में, पार्टी में। तो पंचायत चुनाव के समय पूरा गांव खेमों में बट जाता है, अलग अलग भाग, अलग अलग खेमे आपको देखने को मिलते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 50, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय राजनीतिक दल नहीं है? भारतीय जनता पार्टी, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी और बहुजन समाज पार्टी, ये तीनों हैं। समाजवादी पार्टी नहीं है, ये क्षेत्रीय पार्टी है। तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा? ये सही हो जाएगा। ये बहुविकल्पी प्रश्न हमने कंप्लीट किए अपने चैप्टर के, चैप्टर नंबर 6 यानी कि राजनीतिक दल के, और उसमें जो बहुविकल्पी प्रश्न है उनको हमने देखा। आप एक बार देखें और इनको एक बार और समझने की कोशिश करें अच्छे से। चैप्टर को पढ़ें, पढ़ने के बाद इस वीडियो को देखें, एक बार आप वन शॉट रिवीजन जरूर देख लें ताकि क्या हो आपको ये पूरी चीजें रिकॉल हो सकें। Magnet Brains अपनी हाई क्वालिटी एजुकेशन साथ ही साथ निःशुल्क शिक्षा के लिए जाना जाता है, मतलब आपको यहाँ पर किसी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं करना होता है। हम बहुत सारे कोर्स ऑफर करते हैं, CBSE English medium, Hindi medium, NTSE, olympiad, UP और बिहार बोर्ड, इन सभी की वीडियोस आपको बिल्कुल निःशुल्क में मिलते हैं हमारे चैनल Magnet Brains का जो ऑफिशियल चैनल है यूट्यूब पर। इसके अलावा हमारी वेबसाइट है W W W dot Magnet Brains dot com, हमारा एक एप्लीकेशन भी है जिसे आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। तीनों जगह निःशुल्क हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, कोई पेमेंट आपको नहीं करनी है। आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर और टेलीग्राम के माध्यम से। सर्च करेंगे Magnet Brains तो वहां पर हमें पाएंगे।
ये जो वीडियो है वो आप देख रहे हैं Magnet Brains के Hindi channel Magnet Brains Hindi medium पर, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जमकर शेयर करें। कमेंट सेक्शन में जाएं, बताएं कि वीडियो कैसा लग रहा है। साथ ही साथ ये भी बता सकते हैं या ये डाउट भी पूछ सकते हैं कि आपको कोई डाउट है तो कमेंट में आप लिख सकते हैं, वहां पर भी डाउट के बारे में हम बात कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, ख्याल रखिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।